Class fourth, good morning. आज हम पढ़ेंगे chapter eleven, change in housing. ठीक है, चेंज इन हाउसिंग, इसका मतलब ये कि पहले के समय में हम लोग किस प्रकार से घर बनाते थे और उस घर में निवास करते थे। धीरे धीरे समय बदलता गया और घर का जो प्रारूप है, ठीक है, वो भी बदलता गया। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, food, clothing and shelter are the basic necessities of all humans. ठीक है, इसका मतलब क्या है, भोजन, कपड़ा और निवास, जहाँ पर मनुष्य रहता है। तो ये तीनों के तीनों जो चीज़ है ये मानव की क्या है, प्राथमिक आवश्यकता है। ठीक है, भोजन, कपड़ा और निवास स्थान अर्थात मकान, जिसे हम बोल सकते हैं। Early man lived in caves and tree tops because he did not know how to build shelter. कि जो आदि मानव थे वो लोग गुफाओं में और पेड़ों के ऊपर रहते थे। क्यों रहते थे? क्योंकि वो लोग घर बनाने की कला नहीं जानते थे कि घर कैसे बनाया जाए। Gradually he learn to make blocks with clay. और फिर धीरे-धीरे उन्होंने मिट्टी से ब्लॉक बनाना सीखा। ठीक है, ड्राइड देम इन सन। तो उन्होंने क्या किया कि मिट्टी से छोटे-छोटे ब्लॉक बनाए और उसे धूप में सुखाते थे। And made shelter by piling them one over the other. और जो मिट्टी के जो ब्लॉक्स होते थे उसे एक के ऊपर एक जमा कर वो क्या बनाते थे, घर बनाते थे। Invention of stone tools and then metallic tools helped early man to build better houses. और जब पत्थरों के औजार और आपके जो मेटल के जो टूल्स है, जब इन सब का आविष्कार हुआ तो इसकी सहायता से आदि मानव ने बेहतर घर बनाना सीखा। ठीक है, उन्होंने क्या किया, बेहतर घर बनाना सीखा। तो जब स्टोन टूल्स और मेटेलिक टूल्स का आविष्कार हुआ तो इसकी सहायता से आदि मानव अच्छा घर बनाने लगे। Now houses have all the luxurious different rooms and provide more comfort and security.
कि आजकल के जो घर हैं, जो मकान हैं, वो क्या है, काफ़ी आरामदायक है। विभिन्न प्रकार के उसमें कमरे होते हैं, जैसे kitchen, bedroom, drawing room, hall, ठीक है। और साथ ही साथ में ये सुरक्षा की दृष्टि से भी अधिक उपयोगी होते हैं, ठीक है। It takes many skilled people to construct a house, ठीक है। और जो वर्तमान समय में जो घर बनाए जाते हैं, कंक्रीट, ईंट, सीमेंट आदि, इनमें बहुत से लोगों का क्या होता है, इसमें योगदान होता है। बात समझ में आई? इसमें क्या होता है, बहुत से लोगों का योगदान होता है। तो घर बनाने में क्या होता है, बहुत से जो स्किल्ड जो पीपल होते हैं, ठीक है, जैसे चिनाई करने वाला, आपका ले, ये क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक फिटिंग करने वाला, आपका प्लम्बर, ये सब क्या करते हैं, उसमें आपकी मदद करते हैं, ठीक है। हाउसेस इन विलेजेस, अब गांव में मकान कैसे होते हैं? People living in villages build कच्चा हाउस टू लिव इन। कि जो विलेज में जो गरीब परिवार के जो लोग होते हैं, गांव के लोग जो होते हैं, वो लोग कच्चे घर में रहते हैं। और जो एक कच्चा घर होता है वो किसका बना होता है? They use mud, bamboo, straw, dry leaves and cow dung to build the house. तो गांव में जो कच्चा मकान बनाया जाता है उसमें वो लोग मिट्टी, बांस की लकड़ी, ठीक है, और सूखी पत्तियां और जो काउडग होता है, जो गोबर होता है, उसका उपयोग घर बनाने के लिए करते हैं। These raw materials are easily available in the village. और जो ये कच्चे पदार्थ होते हैं ये सब आसानी से गांव में मिल जाते हैं। They can be obtained from their surroundings at a very low cost. और गांव के पास में ये आसानी से काफ़ी कम कीमत में मिल जाते हैं, ठीक है। Houses in villages are generally simple and single single storied, ठीक है, कि जो विलेजेस होते हैं, जो गांव होते हैं, वहाँ पे अधिकांशतः जो घर होते हैं वो काफ़ी साधारण होते हैं और वो एक मंजिल के होते हैं, ठीक है। सिंगल स्टोरीड का मतलब एक मंजिल।
But the richer people in villages live in bigger houses called havelis. और गांव में जो धनवान जो व्यक्ति होता है, जिसके खेत ज़्यादा होते हैं, जिसकी फसल बहुत अच्छी होती है, जिसका ज़्यादा पैसा है, वो लोग कैसे घर में रहते हैं? बड़े घर में रहते हैं। और इस बड़े घर को क्या कहा जाता है? हवेलीज। ठीक है। They are strong houses made of stone, bricks and wood. और ऐसे घर क्या होते हैं? काफ़ी मजबूत होते हैं। ये पत्थर के बने हुए होते हैं या फिर ईंट के बने होते हैं और लकड़ी के बने हुए होते हैं। They are spacious houses with many large rooms. और ये काफ़ी विशाल होते हैं, इनके जो कमरे होते हैं वो काफ़ी बड़े-बड़े होते हैं। There is a courtyard also situated at the centre of the house. और बीच में क्या होता है? खाली स्थान होता है, जिसे हम क्या कहते हैं? कोर्टयार्ड कहते हैं। और उसके चारों ओर क्या बने होते हैं? कमरे बने हुए होते हैं। ठीक है। We can now see some pakka houses also in the villages with electricity and tap water. और आजकल हम जो विलेजेस हैं वहाँ पर हम पक्के हाउस भी देखते हैं। ठीक है। और उन पक्के हाउस में क्या होता है? बिजलियाँ, बिजली होती है और साथ ही साथ में टैप वाटर होता है, मतलब नल में से पानी आता है। ठीक है। There is improvement in the education, medical and transport facilities in villages. और गांवों में वर्तमान समय में क्या है, शिक्षा की का विकास हुआ है, साथ ही साथ में मेडिकल सुविधा भी है और साथ ही साथ में यातायात के जो साधन हैं उसका भी विकास हुआ है गांवों में। ठीक है। तो आज हम यहीं तक पढ़ेंगे और फिर इसके बाद में कल हम पढ़ेंगे next topic houses in cities, कि जो सिटीज़ में होते हैं वो घर कैसे होते हैं। Okay students, have a nice day.